तो दोस्तो आज का जो वीडियो है यह YouTube कोर्स का पार्ट नमर 7 है और आज के इस वीडियो में हम यह सिखेंगे कि आप जो अपने वीडियो के लिए जो है वो थमनेल जो है वो किस तरीके से जो है वो बना सकते हैं वो भी प्रोफेशनल आप जो इस तरीके का थमनेल कैसे बना तो दोस्तो वीडियो जो वो काफी खास होने वाला है तो इस वीडियो को आप भी ना escape किये सुरू से लेकर अंतक जो हो देखते रहें तो ज़्यादा समय नगमाते हो चलिए आज की वीडियो को सुरू करते हैं दोस्तो आपको यूटूब वीडियो के थमनेल को बनाने के लिए आपको एक application की जरुवत है जिसका नाम है Pixel Lab और दोस्तो यह application जो आपको Google Play Store पर बड़ी आसानी से जो है वो मिल जाएगा आप वहां से जो सब सब पहले जो वो download कर लीजिए उसके बाद दोस्तो डाउनलोड करके अप जैसे open करेंगे तो कुछ इस तरीकी का जो interface है वो आपके सामने जो है वो आ जाएगा उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है सबसे उपर में आपको three dots देख रहा होगा इस three dots पे जो आपको click करना है उसके बाद दोस्तों आपको image side पर जो है वो click करना है image side पे click करने के बाद दोस्तों एक arrow का icon जो है वो आपको देख रहा होगा तो चलिए हम ok कर देते हैं उसके बाद दोस्तों हमारा इमेज है वो पूरी तरीके से जो है वो select हो गया है जो कि YouTube thumbnail का perfect size है उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है सब सब पहले जो आपको background जो है वो select कर लेना यह जो background आप देख सकते हैं यहां पर यह बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है तो इस background को आप चाहे तो Google से भी download करके यूज कर सकते हैं अपने thumbnail में या तो यहां से भी background बना सकते हैं तो background को change करने के लिए आपको क्या करना है यहां पर आपको एक arrow दिख रहा हुगा वो रखना चाहते हैं तो रख सकते हैं अपने background को आप देख सकते हैं white रखना चाहते हैं जिस color में दोस्तों अगर आप रखना चाहते हैं तो आप वो रख सकते हैं आप देख सकते हैं जैसा कि जो भी आपको अच्छा लगता है उस तरीके से जो है आप अपने background का जो color है उसे जो है वो look दे सकते हैं उसके बाद दोस्तों यहां से जो आपको क्या करना है OK कर देना है तो यह background जो है आपका जो select हो जाएगा और दोस्तों अगर आप यह चाहते हैं कि आपको इन सब message जो है जो आप गूगल से आप डाउंलोड करते हैं किसी background को उसे अगर आपको यूज करना है तो उसके लिए आपको दोस्तों क्या करना है यहां पर जो अद्देख सकते हैं form gallery तो form gallery पर आपको click करना है और आपने जो भी background जो है वो download करके रखा होगा वो सभी का सभी जो आपकी गैलरी में जो दिख जाएगा तो उसके बाद जो दोस्तों आपको क्या करना है उस बैगराउंड को यहां से जो सेलेक्ट कर लेना है तो चलिए हम यहां से जो इस बैगराउंड को जो सेलेक्ट कर लेते हैं उसके बाद यहां से जो हम OK कर देंगे, OK करने के बाद जो यह आपके background में जो set हो जाएगा, उसके बाद दुस्त आपको क्या करना है, इसमें जो है वो कोई आगर आप image जो है वो add करना चाहते हैं, तो बड़े आराम से जो है वो कर सकते हैं, तो image आपको क्या करना पड़ेग है, तो चली हम जो इससे select करेंगे, उसके बाद चली यहां से हम थोड़ा crop कर देते हैं इसे, और यहां से उसके बाद आपको OK कर देना है, ओके करने के बाद इसे खीच के आपको एक side में कर देना है, आप देखते जाए इस तरीके से जो आप भी thumbnail बना सकते हैं, उसके करेंगे, यह ही नहीं सकता, उसके बाद दोस्तों आपको और भी image जो है, वो add करना है, तो आपको जो यहां पर click करना है, import वाले option पे, और चली हम अपनी भी जो है, वो एक image जो है, लगा देते हैं, तो हमने यहां select किया है, थोड़ा से crop कर देते हैं, और यहां से हम done कर दे लेते हैं, उसके बाद चली हम थोड़ा जो इसे बढ़ा कर लेते हैं, इस तरीके से, और इसे भी हम lock कर देंगे, तो यहां ही पर हम फिर साइरो पे click करेंगे, और यहां से इसे भी lock कर देंगे, उसके बाद जो है दोस्तों अगर आप जो अपने thumbnail में कुछ लिखना चाहते हैं, तो जो किसे तरीके से लिख सकते हैं, तो यहाँ पर आपको एक का आइकन पर जो आपको click करना ए है वसके बाद आपको जो यह पलस का आइकन दिख रहा है जहां पर लिखा हूँ है टेक्स तो टेक्स पर किलिक करना है उसके बाद पहल सिन का आइकन पर जो आपको किलिक करना है उसके बाद जो इसे जो आपको डिलीट कर देना है न्यू टेक्स को तो चलिए हम डिलीट कर देते हैं और यहां पर ह यहां आ गया है आप जो हम इसे जो जितना size जो हम चाहते हैं तो हम size में इसे select कर देते हैं चलिए यहां पर select करने के बाद अगर आप इसका color change करना चाहते हैं तो बड़े आराम से कर सकते हैं तो चलिए हम जो इसका color जो है यहां से choose कर लेते हैं तो यहां पर देख सकते हैं color का option आपको मिल रहा है color का option आपको click करना है उसके बाद आप जो भी color रखना चाहते हैं तो आप रख सकते हैं तो मुझे यहां पर दोस्तों यह एलो वाला जो है वह अच्छा लग रहा है तो एलो वाला हम रख देते हैं और यहां से ओके कर देते हैं और अगर आप इसका फॉन जो है वह चैंज करना चाते हैं तो वह कर सकते हैं यह देख सकते हैं स्टैलिस करना चाते हैं तो स्टैलिस करना चाहते हैं इदर उधर तो आप जो है नहीं पर रखना हburg करदेता हूं उसके बदोस्त के फॉरा दोससे आस अम्हें में यह अधавать लोगाना है ताकि हमारा थमनेल वो बहुत चैक्ड़ कर लेते हैं डोगी बलेट इसे जो हम थोड़ा छोटा कर देंगे, और यहां पर क्यूंकि हमें इसे लगाना है, दोस्तो आप इस तरीके से बहुत सारे thumbnail बना सकते हैं, आप देख सकते हैं, कि हमारा जो thumbnail है, वो कितना प्यारा लग रहा है, कितना एक्ट्रेप्टिक लग रहा है, दोस्तो अगर आप भी इसी तरीके से जो वो thumbnail बनाते हैं तो ऐसा thumbnail पर जो है लोग ज़ादा से ज़ादा जो है वो click करते हैं ज़ादा से ज़ादा जो है वो view जो है वो thumbnail के बज़ा से ही आता है दोस्तो जब आपका thumbnail जो है वो पुड़ी तरीके से तो यह जो दोस्तो आपके गैलरी में जो है वो सेब हो जाएगा और छोटे मूटे अगर ad आता है तो उसे जो है आप एग्णोर करें कि यह फिरी एपकशिन है इसलिए जो छोटे मूटे ad जो है इस पर आते रहते हैं तो दोस्तो इस तरीके से जो है आप clickable thumbnail जो है वो बना सक तो दोस्तों उमीद करता हूँ कि आज का जो वीडियो यह आपको पसंद आया होगा दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक आच चैनल को सब्स्त्राइब जो है वो जरूर करते हैं तो दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो में किनेट अपके साथ